अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, वज़ारत दाखिला की तरफ से एक बहुत बड़ा नोटिस दिया गया है। इस हफ्ते में काफ़ी लोगों को गिरफ्तार किया गया है। जैसा कि आपको पता होगा VPN को लेकर एक नया मामला चल रहा है सऊदी अरब में और काफ़ी लोगों का सवाल ये भी है कि भाई सऊदी अरब में अब VPN बंद हो गया है, काम नहीं कर रहा है। काफ़ी लोगों का सवाल ये भी आया और जो लोग भी VPN को सेल करते हैं इंटरनेट पैकेज चलाने के लिए, उन लोगों का भी मैसेज आया है। और एक आदमी का ग्रुप चलता है, वो इसका कारोबार करता है, अभी उनके तरफ से भी मैसेज आ गया कि भाई जो कुछ VPN हम बेच रहे थे वो काम नहीं कर रहा है, कुछ VPN उसमें से, तो क्या माजरा है, क्या सही में यहाँ पे VPN बंद हो चुका है। और काफ़ी लोगों का सवाल ये भी रहता है कि भाई जब VPN इतना ही ज़्यादा ख़तरनाक है तो प्ले स्टोर पर क्यों मौजूद है, प्ले स्टोर से हटा देना चाहिए। उसके बाद काफ़ी लोगों का सवाल ये भी आता रहता है कि भाई VPN का फ़ाइन हम किस तरह से चेक कर सकते हैं, कैसे पता चलेगा कि हमारे ऊपर VPN का फ़ाइन है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको सही जानकारी, पूरी जानकारी दिया जाएगा। और काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई VPN को कनेक्ट होने के करने के बाद भी हमें व्हाट्सएप पे बात करने को नहीं मिल पाता है, यानी हम व्हाट्सएप पे बात कॉल नहीं कर पाते हैं, क्या रीज़न है, कोई दूसरा तरीका है या नहीं है। तो लास्ट में दूसरा तरीका बताने वाला हूँ किस तरह से आप डायरेक्ट यहाँ पे कॉलिंग डायरेक्ट कर सकते हैं अपने देश में और फ्री में बात कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इस हफ्ते में सत्रह हज़ार दो सौ सत्तावन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि VPN के जुर्म में गिरफ्तार किया गया, ऐसा नहीं है। ये सऊदी अरब में चेकिंग चलता है, जब चेकिंग ज़्यादा हाई हो जाता है तो इतने ज़्यादा गिरफ्तारी होने लगता है, यानी ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया जाता है। और इसमें से काफ़ी लोगों को तरहील करके भेजा गया है, यानी डिपोर्ट करके भेजा गया है, जिसमें से नौ हज़ार तीन सौ उनहत्तर लोग हैं जिसको डिपोर्ट करके भेजा गया है। जो लोग भी पकड़ा कर जाते हैं, जेल के जरिए जाते हैं, जिन लोगों के ऊपर कोई जुर्म होता है, अगर आप डिपोर्ट होकर यहाँ से जाएंगे तो दोबारा सऊदी अरब में कभी भी नहीं आ पाएंगे। अगर आप मुस्लिम हैं तो मुस्लिम होने के नाते बाद में आपको पाँच सौ यानी पाँच साल के बाद आपको टूरिस्ट वीज़ा भी नहीं मिलेगा, बस उमरा वीज़ा और हज वीज़ा पे आप यहाँ पे आ सकते हैं अगर मुस्लिम है तो, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो ये अपडेट है। और यहाँ पे जो बॉर्डर क्रॉस करके आते हैं, जैसा कि काफ़ी लोग यहाँ पे समंदर के रास्ते आते हैं और जिन लोगों का बॉर्डर अटैच होता है वहाँ से चोरी छुप के पैसा देकर पास होते हैं, तो उसमें से यहाँ पे बताया गया है तीन हज़ार सात सौ पैंसठ लोग बॉर्डर क्रॉस करके ये लोग सऊदी अरब में एंटर हुए हैं, तो इन लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। तो फाइनली हम बात करना चाहेंगे VPN को लेकर। तो VPN का इस्तेमाल जो लोग करते हैं वो कहते हैं भाई कुछ नहीं होता, हम दस साल से बीस साल से इस्तेमाल करते हैं, मुझे कुछ नहीं होता है। और पुलिस जब चेकिंग करने के लिए पकड़ती है तो वहाँ पे कुछ नहीं होता है। मैं अपना मोबाइल शो कराता हूँ। तो मैं आपको बताना चाहूँगा VPN का इस्तेमाल अगर यहाँ पे अलाउ होता तो गवर्नमेंट का जो भी वेबसाइट है या अफसर है या यहाँ का बैंक अकाउंट है या आप अल-राजी का या किसी भी बैंक अकाउंट को ओपन करते हैं तो जब तक आपके मोबाइल में VPN कनेक्ट रहेगा ये एप्लीकेशन काम नहीं करेगा। या गवर्नमेंट का कीवा हो या गोसी हो या और भी वेबसाइट हो, अगर आप VPN को कनेक्ट करके रखते हैं, चालू करके रखते हैं तो तवक्कल ना हुआ और अफसर हुआ और भी वेबसाइट है, ये काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्क होता है और सिक्योरिटी के लिए ये चीज़ बनाया गया है कि जो भी यहाँ पे इसको कनेक्ट करके ये एप्लीकेशन चलाएगा या किसी का अकाउंट हैक करने की कोशिश करेगा तो ये काम नहीं करता है। तो आप इसे समझ सकते हैं, यहाँ पे पहले से पाबंदी है, लेकिन पर्सनल इस्तेमाल के लिए लोग चलाते हैं तो वो चला सकते हैं। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा, अपने मोबाइल में हमेशा के लिए न रखें, नहीं तो एक बीती बात बता रहा हूँ। यहाँ पे एक रोड पे चेकिंग चल रहा था, पुलिस आया और उसके दुकान में एक हुरूप वाला आदमी बैठा हुआ था, तो उसने इशारा से उसको कहा कि यहाँ पुलिस आ गई है, तुम निकल जाओ यहाँ से। तो वो इशारा वो पुलिस वाला देख लिया कि ये इशारा किया है, वो भाग गया है। जब वो भागा उसको ही पकड़ लिया। बाद में पुलिस बोला कि वो कौन था, उसे बुलाओ, तुम्हारा पहचान का था, क्यों भगाया? उसने कहा कि मुझे मालूम नहीं है, मेरा पहचान का नहीं, बस दुकान पे आया था, वो चला गया, मैं इशारा नहीं किया हूँ। लेकिन उसको फंसाने के लिए उसका मोबाइल ले लिया और उसके मोबाइल में चेकिंग कर रहा है कि इसको किसी न किसी तरीके से फंसाया जाए, क्योंकि गुस्सा किसी और का था, उतारा जाएगा किसी और पे। उसका मोबाइल ले लिया, आधा घंटा तक उसके मोबाइल में गूगल में जाकर सर्च कर रहा है, देख रहा है कि ये क्या हिस्ट्री सर्च कर रहा है। लास्ट में वो प्ले स्टोर पे जाकर चेक किया तो प्ले स्टोर में जो आप सर्च करते हैं किसी एप्लीकेशन को, तो वहाँ पर उसने VPN को डाउनलोड करके रखा था, लेकिन डाउनलोड करके उड़ा दिया था, लेकिन वो हिस्ट्री उसके मोबाइल में शो हो रहा था प्ले स्टोर में। बाद में उसको लेकर वो फंसाया कि ये क्या है, तुम VPN किधर इस्तेमाल करता है, क्यों इस्तेमाल करता है? उसने कहा कि मैं इस्तेमाल नहीं करता हूँ, बस आ, मेरा दोस्त बताया है कि ये एक एप्लीकेशन है, वो सर्च करके देखो। तो मैं प्ले स्टोर पे जाकर सर्च किया हूँ, लेकिन डाउनलोड नहीं किया हूँ। तो काफ़ी परेशान करने के बाद उसे छोड़ा। तो आप ये गलती ना करें, अगर बाहर निकलते हैं कहीं जाने के लिए तो अपने मोबाइल में न रखें या उस एप्लीकेशन को हाइड कर दे, बेहतर होगा। नहीं तो मैं कोशिश करता हूं कि आप इस्तेमाल ही ना करें, क्योंकि इस्तेमाल करने से भले ही आप किसी को नुकसान न पहुंचाते हो, लेकिन अपना नुकसान है। अगर आप अपने मोबाइल में कुछ डेटा रखते हैं तो वो हैक होने का डर होता है, क्योंकि हम लोग फ्री वाला VPN इस्तेमाल करते हैं और अगर आप पेड वर्जन इस्तेमाल करते हैं तो वो सिक्योर होता है, लेकिन हम लोग फ्री वाला ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं और सोचते हैं कि हम इससे अपना काम निकाल लेंगे। और जो लोग भी परेशान है कि भाई VPN को कनेक्ट करने के बाद भी हम व्हाट्सएप पे, ईमो पे बात नहीं कर पाते हैं, TikTok पे लाइव नहीं चल रहा है, क्या माजरा है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे बेहतर होगा कि व्हाट्सएप की जगह पे आप वीआईपी ऐप हुआ और एक सिग्नल ऐप है, आप उसे डाउनलोड करके बात कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। वहाँ पे VPN कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप बिंदास बात कर सकते हैं और सिक्योर भी है। तो जो लोग भी परेशान थे कि भाई हम कोई दूसरा तरीका इस्तेमाल करें या ना करें, तो आप ये दूसरा तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो लोग भी कारोबार कर रहे थे तो उनका थोड़ा सर्वर डाउन है, क्योंकि अभी ये मामला ट्रेंडिंग में है और इसको लेकर अरब लोग भी ज़्यादातर बात कर रहे हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग यही बताते हैं कि अपने पर्सनल के लिए इस्तेमाल जो लोग करते हैं अपने कॉलिंग के लिए, तो उन लोगों के लिए कोई मसला नहीं है। और जो लोग भी ये सोचते हैं कि VPN का जो फ़ाइन आता है वो किस तरह से आता है, हमारे मोबाइल पे किस तरह से आएगा, हमें मैसेज आएगा या एयरपोर्ट पे पकड़ा जाएगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा आपके पास VPN का फ़ाइन ऑटोमेटिक नहीं आता है। बस अगर कहीं पे फंसते हैं चेकिंग के दौरान तो वहाँ पे तो मुखालफा दे दिया जाएगा, लेकिन ऑटोमेटिक VPN का फ़ाइन नहीं आता है। अगर आप VPN का इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पर कुछ अलग एक्टिविटी करते हैं, वहाँ पर अपना ATM कार्ड अटैच करते हैं कोई चीज़ देखने के लिए, तो वहाँ पे आपका बैलेंस कटेगा अगर आप अपने बैंक से लिंक कर देते हैं। क्योंकि कई ऐसा वेबसाइट है, अगर आप वहाँ पे जाएंगे, ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपसे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा और वहाँ पे एटीएम कार्ड का भी नंबर मांगा जाता है कोई स्पेशल चीज़ देखने के लिए, तो वहाँ पे आपका बैलेंस कट जा कट जाएगा। तो बेहतर होगा कि आप कोई भी ऐसा काम न करें जो आपको नुकसान दे।